दोस्तों ऑनर ने अपने स्मार्ट वॉच सेगमेंट में दो नए डिवाइसेस लॉन्च किए हैं। एक है Honor Watch GS Pro और दूसरी है Honor Watch ES। दोनों ही डिवाइसेस में आपको यूजर्स हार्ट रेट मॉनिटरिंग समेत कई बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। फिलहाल तो कंपनी ने इन दोनों स्मार्ट वॉच को ग्लोबल मार्केट में लॉन्च किया है और उम्मीद है कंपनी जल्दी ही इन्हें इंडियन मार्केट में भी सेल के लिए मौजूद जरूर कराएगी। तो चलिए बात करते हैं इनकी कीमत, फीचर्स के बारे में डिटेल से। सबसे पहले हम बात करते हैं इनकी कीमत को लेकर। तो वॉच GS Pro को दो सौ उनचास यूरो यानी कि एक इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग इक्कीस हजार छह सौ रुपए की कीमत के साथ लॉन्च किया गया है, जबकि Honor Watch ES को निन्यानवे यूरो यानी कि लगभग आठ हजार सात सौ रुपए की कीमत में लॉन्च किया है। इसे अभी यूरोपियन मार्केट में लॉन्च किया गया है और ये दोनों ही स्मार्ट वॉच सात सितंबर से सेल के लिए मौजूद होंगी, जबकि इंडिया में ये अक्टूबर में लॉन्च हो सकती है। अगर हम इनके फीचर्स की बात करते हैं तो Honor Watch GS Pro के फीचर्स की बात कर लें तो ये आ जाता है 1.39 इंच का एमोलेड डिस्प्ले के साथ, जिसका स्क्रीन रेजुलेशन 454 454 पिक्सल्स है और ये smart watch Kirin A1 chipset पे रन करती है। और इसमें यूजर्स को लोकेशन ट्रैक करने के लिए डुअल सैटेलाइट पोजिशनिंग सिस्टम के साथ जीपीएस सपोर्ट भी मिलेगा। साथ ही इसमें मल्टी स्क्रीनिंग मोड्स प्रीलोडेड हैं, जो कि यूजर्स को आउटडोर जानकारियां जैसे कि सनराइज और सनसेट ऐसी सारी जानकारियां ये मौजूद कराती हैं। इसके अलावा 100 वर्कआउट मोड्स भी मौजूद हैं, जिनमें 15 प्रोफेशनल और पिचासी कस्टमाइज मोड्स दिए गए हैं। इस स्मार्ट वॉच में 24/7 heart rate monitoring system दिया गया है, साथ ही sleeping tracking, S P O two monitor, built in speaker और माइक्रोफोन जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। ये डिवाइस एंड्रॉयड और आईओएस को सपोर्ट करने में भी सक्षम है। अगर हम बात करते हैं Honor Watch ES के फीचर्स को लेकर तो Honor Watch ES में 456 280 पिक्सल के स्क्रीन रेजोल्यूशन के साथ 1.64 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसमें ऑलवेज ऑन स्क्रीन के साथ ही 2.5D glass curved मौजूद है। फीचर्स की बात करें तो इसमें यूजर्स को 95 वर्कआउट मोड्स और 12 एनिमेटेड वर्कआउट क्लासेस देखने को मिल जाते हैं, साथ ही 44 एनिमेटेड एक्सरसाइज मूव्स भी दिए गए। इसमें भी आपको 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग और स्लीप मॉनिटरिंग फीचर जैसे देखने को मिल जाते हैं। फिलहाल तो इन दोनों ही स्मार्ट वॉचेस को अभी यूरोप में लॉन्च किया गया है। अक्टूबर महीने मतलब कि नेक्स्ट मंथ में इंडिया में ये दोनों ही स्मार्ट वॉच लॉन्च होने की उम्मीद है।